नमस्कार, मैं दिशा पमेचा आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज हमारे देश में ramnavami के पावन अवसर पर राम मंदिर में ram lalla का Surya Tilak किया गया। चौंकाने वाली बात यह है कि ram lalla के गर्भगृह में ऐसा कोई भी छिद्र नहीं है जहां से सूरज की किरणें अंदर आ सकें और ram lalla पर पड़ सकें। तो फिर सवाल ये उठता है कि आखिर ये Surya Tilak किया कैसे गया? तो यहाँ पर आते हैं हमारे भारतीय वैज्ञानिक, जिनके कौशल और बुद्धिमानी से ये अद्भुत क्षण संभव हो सका। हमारे भारतीय वैज्ञानिकों ने एक ऑप्टो मैकेनिकल इक्विपमेंट को डेवलप किया, जिसमें कुछ मिरर्स, कुछ लेंसेज और ब्रास पाइप्स की मदद से एक इक्विपमेंट बनाया गया, जिसने सूरज की किरणों को फोकस किया ram lalla के माथे पर और ये Surya Tilak संभव हो पाया। तो चलिए आइए जानते हैं इस Surya Tilak के पीछे की साइंस को। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ यहाँ पर मिरर्स लगे हुए हैं और यहाँ पर कुछ ब्रास के पाइप्स भी लगे हुए हैं। तो हुआ ये है कि जो पहला हमारा मिरर है वो राम मंदिर के टॉप फ्लोर पर लगाया गया है। ये जो मिरर है इसके ऊपर सूर्य की किरणें पड़ती हैं और सूर्य की किरणें जब इस मिरर पे पड़ती हैं तो वो रिफ्लेक्ट होती हैं ब्रास पाइप के अंदर हमारे दूसरे मिरर पर। ये जो दूसरा मिरर है हमारी सूर्य की किरणों को 90 डिग्रीज पर रिफ्लेक्ट करता है और ये जो सूर्य की किरणें हैं हमारे यहाँ पर कुछ 3 से 4 लेंसेज प्रेजेंट हैं ब्रास पाइप के अंदर, जो कि इन सूरज की किरणों को इंटेंसिफाई करते हैं। अब ये जो सूर्य की किरणें हैं ये ग्राउंड फ्लोर तक पहुंचती हैं ब्रास पाइप के जरिए और यहाँ पे लगे हुए हैं दो और मिरर जो कि इन किरणों को फिर से रिफ्लेक्ट करते हैं 90 डिग्रीज पर और ये सीधा जाकर हमारे ram lalla के माथे पर Surya Tilak करती हैं। हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने भी इस अद्भुत और अप्रतिम क्षण का अपनी यात्रा के दौरान उनके टैब पर दृश्य देखा और वो काफी भावुक हुए। तो ramnavami के पावन अवसर पर मैं और हमारे मिशन ज्ञान की सारी टीम आपको ramnavami की बहुत बहुत शुभकामनाएं देती है। धन्यवाद।